नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारत के पहले स्टेल्थ हथियार ओरा पर 2023 की सबसे बड़ी खबर आ चुकी है और इसे ओरा के निर्माण कार्य के प्रोग्राम में एक बड़ा मील का पत्थर बताया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है जो भारत ने उठा लिया है और क्योंकि ये खबर सुपर इंपॉर्टेंट है इसलिए कतई भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, खबर निकलकर सामने ये आई है कि भारत ओरा के निर्माण कार्य में एक बड़ा फैसला लेने जा रहा है। दरअसल आप सभी लोग जानते होंगे स्विफ्ट ड्रोन के बारे में, नहीं जानते तो बस इतना समझ लीजिए कि स्विफ्ट ही आगे चलकर ओरा बन जाएगा जब ये भारतीय सेना में शामिल होगा। अभी स्विफ्ट पर ही हम सारी ओरा की टेक्नोलॉजी को टेस्ट कर रहे हैं और अब से कुछ समय पहले मैंने आपको खबर भी दी थी कि भारत ने स्विफ्ट का फ्लाइंग टेस्ट किया है, यानी कि इस ड्रोन को हमने उड़ाकर देखा है जहां पर इसने जबरदस्त फ्लॉलेस परफॉर्मेंस दी थी। इतना ही नहीं, इन टेस्टिंग के दौरान इसने take off way point navigation को परफॉर्म किया था, साथ ही स्मूथ टच डाउन भी किया था, यानी कि जो भी क्रिटिकल टेस्टिंग थी वो ऑलरेडी कंप्लीट की जा चुकी है। अब समय आ चुका है ओरा का निर्माण करके उसे भारतीय सेना में शामिल करने का और इस पर कैबिनेट कमेटी और सिक्योरिटी है वो बड़ा फैसला लेने जा रही है। और अगले साल की शुरुआत में बताया जा रहा है कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी इस प्रोजेक्ट को अप्रूवल दे देगी, जिसके बाद इसका निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा, इसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाएगी। वहीं इसके ऑर्डर को लेकर भी अपडेट सामने आ चुकी है। दरअसल डिफेंस सोर्सेज ने बताया है कि भारतीय सेनाएं और आके करीबन 100 से ज्यादा ड्रोन ऑर्डर कर सकती हैं। इसका कारण ये है कि हमारे जो पड़ोसी देश है चीन और पाकिस्तान, वो लगातार अपना जो ड्रोन का बेड़ा है उसे बढ़ा रहे हैं। खास करके खबर ये है कि चीन भी एक स्टेल्थ ड्रोन बनाने में लगा हुआ है और उस ड्रोन को वो पाकिस्तान को सप्लाई कर सकता है। ऐसे में उन्हें काउंटर करने के लिए हमारे पास भी भारी मात्रा में स्टेल्थ ड्रोन होने चाहिए। इसके अलावा दूसरा कारण ये बताया जा रहा है कि जो प्राइवेट फर्म है वो इस प्रोजेक्ट के साथ तभी जुड़ना चाहती हैं जब इसमें मेगा ऑर्डर हो, यानी कि बड़ा ऑर्डर हो, क्योंकि वो उनके लिए तभी प्रॉफिटेबल होगा, तभी वो पैसा लगाकर कुछ वहां से कमा पाएंगी। लेकिन क्या ओरा को लेकर सिर्फ यही खबर है? जी नहीं, एक और बहुत बड़ी अपडेट सामने ये आई है कि भारतीय नौसेना एक अलग तरीके का ओरा यूसीएवी चाहती है। दरअसल ये एक डेक बेस ओरा चाहती है जो भारतीय नौसेना के एयरक्राफ्ट कैरियर पर लैंड कर सके और वहां से टेक ऑफ करके ऑपरेशन भी अंजाम दे सके। और इसके पीछे मकसद ये है कि चीन की गतिविधियां पूरे हिंद महासागर में बढ़ी है, ऐसे में हमें खुद का स्वदेशी एक ऐसा ड्रोन चाहिए जिसकी मदद से हम उन पर नजर भी रख सकें और जरूरत पड़ने पर कार्रवाई भी कर सकें। और ओरा के साथ हमें एडवांटेज ये मिलेगा कि हमारा ओरा दुश्मन पर जासूसी करेगा और क्योंकि ये स्टेल्थ होगा इसलिए दुश्मन को पता ही नहीं चल पाएगा कि कोई उनकी जासूसी कर रहा है। इससे भारतीय नौसेना को एडवांटेज ये होगा कि दुश्मन अगर हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई या कोई प्लानिंग कर रहा है तो उन्हें लगेगा कि उनकी प्लानिंग सही जा रही है, भारत को इसके बारे में नहीं पता चला, लेकिन उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि ओरा जो एक स्टेल्थ ड्रोन है, वो उनके रडार को चकमा देकर उनकी सारी प्लानिंग भारतीय नौसेना तक पहुँचा चुका है। और यकीन मानिए, ये राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि चीन हमारे सभी पड़ोसी देशों की ज़मीन कब्जाने में लगा हुआ है और इनकी प्लानिंग ये है कि वहाँ पर अपने सैन्य बेस बनाए जाए, जैसे कि इन्होंने श्रीलंका के हम्बनटोटा में किया, कर्ज देकर श्रीलंका का पूरा हम्बनटोटा पोर्ट कब्जा लिया और अब चीन इस पोजीशन में आ चुका है कि उस पोर्ट से वो भारत की जासूसी कर सकता है। ऐसे में हमारे पास अगर ओरा जैसा ड्रोन होगा तो हम चीन की सारी गतिविधियाँ हम्बनटोटा पोर्ट पर जो भी हो रही हैं उनका पहले ही पता लगा सकेंगे। ऐसे में ओरा एक नहीं, अन्य कई प्रकार से हमारे लिए फायदेमंद होगा और जल्द से जल्द इसका निर्माण कार्य शुरू कर देना चाहिए। और मेरे हिसाब से तो सरकार को इसी साल के एंड में इसको अप्रूवल देनी चाहिए। हालांकि इसको लेकर जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपको देता चलूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.